हलो फ्रेंट्स मैं हूँ प्रतीक व्यास प्राइस बाबस है और जैसा आप सभी को पता हुआ कि Google ने Android Q का पहला वीटा वर्जिन रिलीस कर दिया है तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा कि कैसे आप उसे अपने फोन में इंस्ट्रॉल कर सकते हैं और क्या है उसके नए फीचर यहां पर आपको एंड्रोइट बीटा सो एजी यू कर दिखाएगा कि आपका डिवाइस अल्जिबल है आपको यहां पर जाना है तुर्मस अं करिशन उप्राइग को यहां पर आक के पास जॉइन बीटा वरजन का ऑपशन है इसे टैप करिये तो यहां पर आपको बोल रह कि आपको सैटिंग सिस्टम में जाकर सिस्टम अपडेट चेक करना होगा तो हम लोग एक बात जाते हैं सैटिंग में सिस्टम अपडेट आप देख सकते हैं कि यहां पर यह एंड्रोइड क्यू का जो बीटा वर्जिन उसका अपडेट आया हुआ है और डाउनलोड इंस्टॉल का ऑप्चन है मुझे इसके उपर टैप करता हूं तो यह डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा और डाउनलोड होन मुझे रहा है और यहां पर री स्टार्ट का ऑप्शन आ रहा है इसे हम री स्टार्ट कर देते हैं तो आप देखते हैं आप लिखा हुआ है एंड्रॉइड बीटा प्लोग्राव ओके जो फोन है वह एंड़िट बीटा पर आगया है तो आईए देखते हैं अब इसमें क्य क्या features हैं एक बार जाके देखते हैं कि settings में यह हमें android version कौन सा दिखाता है settings about phone and yes आप देख सकते हैं यहां पर लिखा हो रहा है android q जो की security pass दिखा रहे 5th March 2019 का तो मैं आपको बताता हूं इसके features सबसे पहले हम लोग बात करेंगे privacy के बारे में क्योंकि आप सभी को पता है आजकल हम सभी के लिए हमारा जो data है वो काफी personal होता है और काफी private भी होता है और important भी होता है इसके लिए google ने एक अलग से option दे दिया है जिससे आप applications की पर्मिशन से उन्हें control कर सकते हैं यह option पहले भी था पर पहले आपको हर एक app के लिए अलग से option दिया था बट आप यहां पर settings आपको privacy का अलग से tap मिल जाएगा जिसमें आप जाते थी आपको देखी सारे options मिल जा करता हूं तो यह मुझे दिखा रहे कि जो इतनी पी जो application से यह सारी मेरी camera को use कर रही है तो यह थोड़ा सा easy होगी है कि हर एक application में अलग से चेक नहीं करना पड़ेगा कि इसको हमने कौन से permissions देके रखी है जो next feature नया आया है वो है dark mode ऐसा है कि अभी आप देख सकते हैं यह इसको on करेंगे तो आप देख सकते हैं कि जो overall look है phone का वो एकदम से dark हो गया मैं आपको एक बार setting panel में जाकर दिखाता हूं तो आप देख सकते हैं कि पहले पूरा white था तो अभी पूरा एकदम dark हो गया और मैं जैसी यहां पर इसको बंद करता हूं आप देख सकते हैं वाप इसे धीर इसे scroll down करता हूं तो यह देखिए बता रहा है until 8.15 a.m. यानि कि estimated battery backup भी आपको यहां पर बता रहे है कि आपका जो फोन है वो एक estimated इतने time कर चल जाएगा अब next वाले पे अगर हम लोग जाते हैं तो वह है power button से लेटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटि तो चला जाता था बट अब ऐसा नहीं है अब आपको left पर यहां पर option आ जाएगा कि आप उसके time को control पर सकते हैं कि कितनी दर दीखेगा या कितनी दर के बाद आपको वापस चाहिए और ऐसे right पर swipe करेंगे तो चला जाएगा अभी जो current है उसमें आप right swipe करते हैं तो भी notification च चुना होगा कि जो यह में पस जो फोन है पिक्सल का इसमें नॉच नहीं है बट जो नए वाले पिक्सल फोन से नॉच है तो उसमें अगर आप screenshot लेंगे तो वो नॉच के साथ आ रहा है तो अभी गूगल ने ऐसा कुछ बताया है नहीं कि यह नॉच जो screenshot है नॉच के साथ यह नहीं आएगा बट अभी जो निउज आई है उसके साफ से screenshot के साथ आ रहा है तो यह तो थे कुछ main changes इसके अलावा अभी कुछ होटे मोटे changes निसे आप icons को change कर सकते हैं जो theme है उसको आप change कर सकते हैं उसके लावा जो एक और change है वो है foldable phones के लिए कि जो आने वाले वाल संकाज से S10 Plus वागरा है जो SDR Plus डिस्प्ले होता है वो वाले जो same features रहेंगे वो शायसे इसके अंदर भी update के बाद मिल जाएंगे इससे की हो सकता है display की जो थोड़ी quality वो पहल से improve हो जाए तो friends यह थे कुछ Android Q के बारे में latest updates आपको यह वीडियो कैसे लगा आप मुशे comment कर के बताईए और हम लोग देखें कि किसका गैस निकलता है सही जिस पर दीक व्यास प्राइस बाबा थैंक्स पर वाचिंग